सावन के चौथे सुमवार से सागर के चकरा घाट पर गंगार्ती के शिरुवात होने जा रही है सागर के इतिहास में शायद पहली बार लाखा बंजारा जील के किनारे इस तरह का आयूजन किया जा रहा है इस कारिक्रम को भविरूप देने के लिए नगर विधायक शैलिंद्र जैन और नगर निगम आयुक्त राजकुमार खत्री लगतार चकरा घाट पर पहुँचकर निरिक्षण कर रही है और जरूरी वबस्थाएं करवा रही है मंगलवार को भी दोनों लोग दलबल के साथ बरसते हुए पानी में पहुँचे थे उलेखनी है कि विधायक जैन और एडवाइजरी बोर्ट के विशिश रूची और सुझाव पर स्मार्ट सिटी के माध्यम से लाखा बंजारा जील का पुनर नर्माण किया गया है जिससे तालाब और चक्रागाट का शीतर अत्यंत सुन्दर लगने लगा है इसी के तहट विधायक जैन की पहल पर तालाब किनारे चक्रागाट पर गंगा आरती आयू जित की जा रही है इसके तहट बारिश को देखते हुए वाटर प्रूफ मंच का दर्माण किया जा रहा है इस उसर पर सांस्क्रितिक कारिक्रम भी आहियो जित के जाएंगे आरती के दोरान डवरू दल के प्रस्तूती अखाडू का प्रदर्शन भी किया जाएगा उन्होंने का कि ध्वनी यंत्रों की तरह व्यवस्था की जाए ताकि गंगा आरती की ध्वनी इस पूरे शेत्र को गुणजाएमान करे कारिक्रम में धपला रमतूला के माध्यम से अतित्यों का स्वागत किया जाएगा आम और केले के पत्तों के बंधन बार और मंदब बनाया जाएगा इस दोरान डुलडुल घोडी का भी प्रदर्शन किया जाएगा उन्होंने गंगा आरती में लगने वाली सामंगरी और तैयारियों की समिक्षा की उन्होंने बताया कि चक्रागाट पर प्रते दिन गंगा आरती की जाएगी चक्रागाट के मंदिरों में लाइटिंग और सुन्दर्ता को और भी बढ़ाने का नर नय लिया गया घाट पर चारू ओर डस्ट बीन लगाने और अन्य ववस्थाइं करने के नरदेश दिये गए सुमवर शाम साथ बजे गंगा आरती की जाएगी वहीं इसके लावा विधायक श्वैलिंद्र जैन एवं नगर निगम आयुक्ति राजकुमार खत्री ने महाकवी पदमाकर जी के प्रतिवा इवं प्राचीन शिवाजी अखाडे का भी ने रिक्षण किया और वहाँ पर पहलवानों की मांग पर ओपन जिम लगाने का श्वासंदिया हीरो एच एफ डेलक्स सेलफ स्टार्ट माय आर्टियो बीमा सहीत चार हजार रुपए के बापपर डिसकाउंट के बाद अब 77,500 रुपए में आज ही अभीरो एच एफ डेलक्स खरीदे